नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24 में आपके साथ पूजा राठौर शर्मा और लगातार हम आपको अनंतनाग में जो मुठभेड़ इस वक्त सुरक्षा बल और आतंकियों के बीच चल रही है उसको लेकर हर बड़ी खबर, हर अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। और जो अभी अपडेट आया है वो ये कि मुठभेड़ की जगह एक बड़ा धमाका कुछ ही देर पहले हुआ है, यानी कि 2 से 3 जो आतंकी अब तक जंगलों में फिर रहे थे, भाग रहे थे, अब उन्हें और ज्यादा तरीके से घेर लिया गया है। उस इलाके को और ज्यादा उनके लिए वो एरिया, वो स्पेस और कम कर दिया गया है। और देखिए ड्रोन के जरिए तस्वीरें भी सामने आ रही है। मूवमेंट आतंकियों की इन घने जंगलों में देखी जा सकती है इन ड्रोन से द्वारा ली गई तस्वीरों में। अब एक तरह से कहा जाए अपने आखिरी दौर में ये मुठभेड़ चल रही है और बहुत ज्यादा वक्त इन आतंकियों के पास है नहीं कि सुरक्षा बल उन्हें जल्द से जल्द अब धर दबोचेंगे। तो अब आपको बता दें एक और बड़ा धमाका यहाँ हुआ है। इससे पहले आपको बता दें कि लगातार जो सुरक्षा बल है वो अपने इस ऑपरेशन को और ज्यादा तीव्र करते हुए और ज्यादा अब सटीक जगह, सटीक निशाना लगे उसके लिए अपनी रणनीति में लगातार बदलाव कर रही है। कल रॉकेट लॉन्चर तक का इस्तेमाल किया गया, ड्रोन के द्वारा लगातार बमबारी यहां पर की जा रही है और एक और बड़ा धमाका अब से कुछ देर पहले ही किया गया है। तो ऐसी भी खबरें वहां से सामने आई है। ये घने जंगल है, इसलिए चुनौती सबसे बड़ी यही सुरक्षा बलों के लिए है कि उबड़ खाबड़ एरिया है, बहुत घने जंगल हैं और उनको ढूंढ पाना इसलिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है। और इसके लिए अब देखिए स्निफर डॉग्स तो पहले से ही लगातार सुरक्षा बल उनका इस्तेमाल कर ही रहे थे, अब ड्रोन का सहारा भी लिया जा रहा है। ड्रोन के जरिए इन पर नजर रखी जा रही है। ड्रोन से ली गई तस्वीरें सामने आई है और उन तस्वीरों में इन आतंकियों की मूवमेंट को साफ तौर पर देखा जा सकता है। तो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये आप देख सकते हैं अनंतनाग के कोकरनाग में ये वही घने जंगल हैं जहां पर लगातार आतंकी छिपे हुए हैं।
दक्षिणी कश्मीर के कुकरनाग में गडोल के जंगलों के पास हम अभी भी मौजूद हैं और जो शाम होते ही ऑपरेशन को बीते 2 दिनों की तरह सस्पेंड कर दिया गया था, क्योंकि अंधेरे के दौरान कोलेटरल डैमेज का खतरा रहता है। इसके चलते बीते 2 दिनों में हमने देखा था कि किस प्रकार से सेना और फोर्सेस ने रात के दौरान ऑपरेशन को सस्पेंड करने के बाद दोबारा सुबह ऑपरेशन की शुरुआत की थी। आज लेकिन अब एक बार फिर से यहाँ गडोल के इन जंगलों से रात के समय भी धमाकों और फायरिंग की आवाज़ आना शुरू हो गई है और यहाँ जो है Police के एडीजीपी कश्मीर विजय कुमार ने बताया है कि इस ऑपरेशन को यहाँ पर सस्पेंड नहीं रखा जाएगा, बल्कि ऑपरेशन जारी रहेगा, क्योंकि 2 से 3 जो आतंकी है उन्हें स्पॉट कर लिया गया है, उन्हें पूरी तरह से घेर लिया गया है और अब फोर्सेस की कोशिश है कि इन तीनों या 2 जो आतंकी है उन्हें जल्द से जल्द यहां पर मार गिराया जाए और यही कारण है कि ऑपरेशन रात के दौरान भी यहां जारी रहेगा। कैमरामैन जुबैर रशीद के साथ आसिफ साहब, गडोल, कोकरनाग, news 24।
तो बता दें आपको, देखिए आपको लगातार तस्वीर हमें दिखा रहे हैं किस तरह से अभी भी कोकरनाग के इन जंगलों में लगातार मुठभेड़ सुरक्षा बल और आतंकियों के बीच चल रही है। 80 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है। अब से कुछ देर पहले आप मेरे सहयोगी आसिफ सुहाव की रिपोर्ट देख रहे थे, जो एक तरह से कहे तो रिस्क लेकर इस मुठभेड़ पर जितना नजदीक वो पहुंच सकते थे उतना नजदीक पहुंचकर इस ऑपरेशन का वो जायजा ले रहे थे, जानकारी हमें दे रहे थे और अभी भी हमें लगातार वो तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि किस तरह से अब से कुछ देर पहले ही एक बड़ा धमाका यहां पर सुना गया है। यानी जो ऑपरेशन सुबह जैसे ही वो शुरू हुआ तो तुरंत सक्रियता यहां पर सुरक्षा बलों की नजर आई है और एक और बड़ा धमाका सुनाई दिया है। और आसिफ सुहाव जुड़ गए हैं मेरे साथ सीधा। तो आसिफ, अभी फिलहाल क्या चल रहा है, क्योंकि जिस तरह से आप जानकारी दे रहे हैं कि अब ये मुठभेड़ जो है अपने आखिरी दौर में पहुंच गई है और कितना वक्त लग सकता है आसिफ? हालांकि चुनौतियां बहुत है सुरक्षा बलों के लिए यहां।
देखिए, ऑपरेशन की शुरुआत जो आज सुबह की पहली किरण के साथ वो तेज़ हो गई है।
आसिफ,
हालांकि कल जो है सेना के Police के आला अधिकारियों ने हमें बताया कि ऑपरेशन पूरी रात भर जारी रहेगा और पूरी रात भर यहाँ पर ऑपरेशन होता रहा और बीच बीच में धमाकों और फायरिंग की आवाज़ भी सुनाई देती रही। लेकिन सुबह की पहली किरण के साथ ही ऑपरेशन में और तेज़ी लाई गई और तब से लगातार ऑपरेशन जो है वो यहाँ पर जारी है। और जो हमें Police के आला अधिकारियों से जानकारी मिली है उसके अनुसार 2 से 3 जो टेररिस्ट्स हैं उन्हें पूरी तरह से घेर लिया गया है। वो एक इलाके में यहाँ पर छुपे हुए हैं। हालांकि जो एक के बाद एक पिछले 2 दिनों के भीतर 4 हाइड आउट्स जो टेररिस्ट्स ने इस पहाड़ी घने जंगल में बना रखे थे उन्हें तबाह कर दिया गया। और कल हमने देखा कि ड्रोन फुटेज में किस प्रकार से दिखाई दे रहा था कि जब एक हाइड आउट को तबाह किया जा रहा था, जब वहाँ पे बम धमाके हो रहे थे, ठीक उसी समय जो है एक टेररिस्ट वहां पर भागता हुआ दिखाई दिया। उसकी तस्वीरें ड्रोन कैमरे में कैच हो गई। उसके बाद सोर्सेज ने हमें बताया, Police के आला अधिकारियों ने जानकारी दी कि जो 2 से 3 टेररिस्ट हैं उन्हें घेर रखा गया है एक पहाड़ी के एक इलाके में और अब कोशिश है कि उन्हें जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए। आप सुन सकते हैं इस समय भी फायरिंग की बहुत आवाज़ें आ रही है। ऑपरेशन जो है वो लगातार यहाँ पर जारी है और ना केवल जो ये पहाड़ी है जहां पर इस समय ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा है, वहां पर फोर्सेस की तैनाती है, बल्कि इस पूरे इलाके को घेर रखा गया है और लगातार ऑपरेशन को तेजी के साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। लेकिन साथ साथ में ये भी देखा जा रहा है कि कोई कोलैटरल डैमेज ना हो, किसी तरह की कोई नुकसान यहाँ पर फोर्सेस को अब ना उठाना पड़े और बिना नुकसान के जो टेररिस्ट छुपे हुए हैं उन्हें मार गिराया जाए।
बिल्कुल आसिफ, पहले ही बहुत बड़ा नुकसान अपने 4 जवानों को खो चुका है देश और उससे ज्यादा और नुकसान ना हो इसका भी खास तौर पर ध्यान रखना होगा। आखिरी दौर में मुठभेड़ चल रही है, लगातार आप तक अपडेट्स आसिफ सुहाफ पहुंचाते रहेंगे। आसिफ, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, देखते रहेगा news 24।